अब सभी का बहुत स्वागत है मेरे चैनल पर दोस्तों आज मैं आप लोग के लिए ले क्या हूँ बिहारी लौकी और अलसी की सब्जी जिसको मेरे यहां सद्में तीसी बोलते हैं तो चलिए बनाते हैं बिहारी लौकी का सब्जी यह देखिए इसके लिए हमने एक मीडियम स आधा चमच लाल मिर्ट पॉडर आधा चमच धन्या पॉडर आधा चमच हल्दी दो तेजबत्ता तीन सुखी वी लाल मिर्ट आधा चमच जीरा स्वाद अनुसार नमक आधा कटोडी तीसी को लिये हैं इसको चिकना भी बोलते हैं अलसी भी बोलते हैं तो सबसे पहले क्या करेंगे हम इस अलसी को भून लेंगे गयास पे हम रखें एक गढ़ाही जिसमें डाले हैं अलसी अब इसे मीडियम प्लेम पर अलसी को हम भून लेंगे इससे तब तक भूनेंगे जब तक इसका कलर चेंज ना हो जाए और यह बहुत आबाद से बोट जाएगी सारा एक एक करके यह देख लीजिए यह देखिए उटकर तयार हो गया है अब इसे हम ठंधा करके 30 सकेंड मिक्सर में चला लेंगे 30 सकेंड से बिल्कुल ज्यादा नह दूसरी तरफ हम रखेंगे एक कोकर में डालेंगे जीरा सुखी मिर्स टेज पत्ता डालेंगे उसको हम ले लिए हैं तरकाक चटक जाने के बाद इसमें अब हम कटी हुई लौकी डालेंगे यह देखिए सारी लौकी को हम डाल दिये हैं अब हमारा जू मसाला हम लिए थे सभी मसाले को डालेंगे सबसे पहले नमक को डालेंगे फिर खल्दी लाल मिच पॉटर धन्या पॉटर इतना सब है सभी को डाल देंगे अब हम इसे अच्छी तरह से मिला देंगे और इसे धकन बंद करके तीन सीटी आने तक इसे पॉटर देंगे अब हम इसे अच्छी तरह से मिला देंगे पकाएंगे दोस्तों पानी का यूज आप बिल्कुल भी नहीं किजिए क्योंकि लौकी में पानी खुधी रहता है थोड़ा थोड़ा ये देखिए तीन सीटी लगने के बाद सित्की ठंडा हो गया विसे हम खोल के दिखाते हैं ये देखिए सबजी अब ऐसा है अब थोड़ा थोड़ा पानी और दिख रहा है और फिर इसमें हम डाले हैं अलसी कप और चार चमच आप चाहे तो इसमें और ज्यादा दे सकते हो अभी मिसे अलसी कप और डालने के बाद इसे अच्छी तरह से मिला देंगे ये देखिए ये अब बिल्किन परफेक्ट बन कर तयार हो गया है इसे हम ठंधा करनी के लिए छोड़ देंगे ये थोड़ा सा ठंधा हो जाता है थोड़ा थीक हो जाता है और बहुत अच्छा टेस्ट करता है तो ये देखिए हमारा लौकी की सब्जी पिल्कुर परफेक्ट बन कर तयार हो गई है अब इसे हम चाबल के साथ सर्व करेंगे दोस्तों कैसे लगी हमारी लौकी और सची की सब्जी हमें कॉमेंट में जरूर बताइएगा अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो लाइक सब्सक्राइब शेयर हमें कॉमेंट जरूर कीजिए थैंक्यू मिलते हैं नई रेस्पिक्ट